गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि CT Scan Thorax में कैसे लीजन लोकलाइज करते हैं, वो किस लोब में है, किस सेगमेंट में है, ये कैसे लोकलाइज करना है, आज हम इसके बारे में देखेंगे। इसके पिछले वाले वीडियो में मैंने एक्सरे में कैसे लीजन लोकलाइज करना है ये बताया था। तो अगर इसको पूरा समझना है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसका पिछले वाला वीडियो भी देखना ना भूलें, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो लंग लीजन आइडेंटिफाई करने से पहले हमें सरफेस एनाटॉमी पता होना चाहिए। पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था, लेकिन अभी रिपीट करना ठीक है। इसमें हमेशा याद रखनी चाहिए कि लंग्स में दो फिशर होते हैं, एक ऑब्लिक फिशर जिसको कि मेजर फिशर भी कहते हैं, और माइनर फिशर। दो फिशर होते हैं। ये दोनों फिशर ही लोब में डिवाइड करते हैं। राइट साइड में दोनों फिशर होते हैं, oblique fissure and minor fissure, जो कि upper lobe, middle lobe, lower lobe में डिवाइड करते हैं। लेफ्ट साइड में एक ही फिशर होता है जिसको कि हम ऑब्लिक फिशर और मेजर फिशर कहते हैं। इसलिए इसमें दो ही लोब होते हैं, अपर लोब और लोअर लोब। एक इमेजनरी लाइन जो कि माइनर फिशर की तरह होती है, जिससे कि अपर लोब और लिंगुला में डिवीजन हो जाता है। अगर इस डायग्राम में देखें, जो कि हम एमबीबीएस टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, इसमें ऑब्लिक फिशर ये टी टू वर्टिब्री है जो कि पोस्टीरियर साइड में है। इससे हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला से होते हुए, एक्सिला से होते हुए ये एंटीरियर साइड में आती है सिक्स्थ कॉस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन। ये आप देख सकते हैं, ये सिक्स्थ कॉस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन है। इसमें आर्म हाइपर अबडक्टेड होने चाहिए, तभी ये ठीक से आएगी। ये ऑब्लिक फिशर है, इसको मेजर फिशर भी कहते हैं। माइनर फिशर फोर्थ रिब से स्टार्ट होता है, एक्सिला की तरफ जाता है और जहाँ पर ऑब्लिक फिशर क्रॉस होता है वहाँ तक ये एक्सटेंड करता है। तो आप देख सकते हैं कि ऑब्लिक फिशर से ऊपर का एरिया अपर लोब होता है। पोस्टीरियर साइड में देख सकते हैं ये अपर लोब है। एक्सिला में देख सकते हैं ऑब्लिक फिशर से ऊपर अपर लोब है एंड एंटीरियर साइड में ये अपर लोब है। जो मेजर फिशर और माइनर फिशर के बीच में होता है ये मिडिल लोब है, और ऑब्लिक फिशर से नीचे है वो लोअर लोब है, ये लोअर लोब है। तो आप देख सकते हैं कि मेजॉरिटी जो पोस्टीरियर एरिया होता है वो लोअर लोब से ऑक्यूपाइड होता है, जो एंटीरियर एरिया होता है वो अपर लोब से होता है और नीचे मिडल लोब से होता है। एक्सिला में मिडल लोब नहीं होता है, ऊपर अपर लोब होता है, नीचे लोअर लोब होता है। तो ये अब सीटी स्कैन में कैसे आइडेंटिफाई करना है ये हम आगे देखते हैं। इसको देखने से पहले हमें ये लेटरल एक्सरे अपने दिमाग में रखना पड़ेगा, क्योंकि एक्सरे टू डी स्ट्रक्चर है, CT scan three D structure है। तो हम सीटी स्कैन में करेंट करेक्टली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि लीजन किस लोब में है, किस सेगमेंट्स में है। अगेन Bronchopulmonary Segments, जैसा कि पिछली वीडियो में बताया था, दस राइट साइड में होते हैं, नौ लेफ्ट साइड में होते हैं। लेफ्ट साइड में कौन सा एब्सेंट होता है? मीडियल बेसल, जो लोअर लोब में मीडियल बेसल सेगमेंट एब्सेंट होता है, जबकि राइट साइड में ये होता है। इसलिए दस है, यहाँ पे नौ है। और ये एक नंबरिंग होती है जो कि हमें याद रखनी है, one to ten, one to ten. इसमें नाइन जो सेवेंथ होता है जिसको मिडिल बेसल कहते हैं वो एब्सेंट होता है। इसका डिटेल मैंने पिछले वीडियो में बता रखा है। अब सीटी स्कैन एक थ्री डी स्ट्रक्चर है, इसमें हॉरिजॉन्टली सेक्शंस लेते हैं। जैसे कि आदमी सीधा खड़ा है, उसके एक हॉरिजॉन्टल सेक्शंस या ट्रांसवर्स सेक्शंस लेते हैं और एक सेक्शन में हम देखते हैं कि क्या उसमें आ रहा है। जब सेक्शन लेते हैं तो उसमें एंटीरियर साइड में स्टर्नम होता है, रिब्स होती हैं, पोस्टीरियर साइड में वर्टिब्री होती हैं। इससे हम एंटीरियर और पोस्टीरियर पहचानते हैं। इसके जो बेसिक प्रिंसिपल है कि सीटी स्कैन जब भी आपके पास में आए उसमें हमें फिशर्स आइडेंटिफाई करना है। अगर हम फिशर आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो हमारे लिए ईजी हो जाता है कि लीजन अपर लोब में है, मिडिल लोब में है या लोअर लोब में है। दूसरा, सीटी स्कैन देखने के साथ में हमें लेटरल एक्सरे हमें अपने माइंड में रखना पड़ेगा। क्यों, मैं आगे वाले वीडियो में मैं बताऊंगा। ये लेटरल एक्सरे है, मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि ये हाइलम है। अगर हम राइट साइड का ये देखें लेटरल एक्सरे, तो इसमें ये बीच में हाइलम है। हाइलम में ये मेजर फिशर है, ये ग्रीन लाइन देख सकते हैं, ये मेजर फिशर है, ये ग्रीन, ये ब्लू लाइन माइनर फिशर है। तो ये वाला एरिया हो गया, ये अपर लोब हो गया, ये मिडिल लोब हो गया जो कि माइनर फिशर और ऑब्लिक फिशर के बीच में है, और पीछे वाला लोअर लोब हो गया। तो अब इसमें हम सेगमेंट कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? सबसे पहले हाइलर से हम एक लाइन खींचेंगे जो कि अपेक्स की तरफ जाएगी, ये वाली लाइन, लाइन वन। दूसरी लाइन खींचेंगे जो कि फर्स्ट ट्रिप पर ज्वाइन करेगी, ये सेकंड लाइन। अब थर्ड लाइन हो गई ये माइनर फिशर। अब इसमें देख सकते हैं ये वाला पार्ट एंटीरियर है क्योंकि इसमें ये स्टर्नम है। ये वर्टिब्री आप देख सकते हैं ये पीछे आ रही हैं, तो ये वाला पार्ट पोस्टीरियर है। तो इसमें हम देख सकते हैं कि जो एरिया सेकंड लाइन है और माइनर फिशर है, इसमें ये ये एंटीरियर सेगमेंट है।
वन एंड टू के बीच में ये एपिकल पार्ट है, एपिकल सेगमेंट, पीछे पोस्टीरियर है। ये बात क्लियर हो गई। अब मान लो सेक्शन हमारा ट्रेकियल लेवल पे लेते हैं, ये ट्रेकिया है, दिस इज ट्रेकिया, आप इसमें देख सकते हैं ये ट्रेकिया है। ये तो ट्रेकिया में अगर हम इस सेक्शन से काटते हैं, ये ट्रेकिया है, इस सेक्शन से काटते हैं ये, तो इसमें देख सकते हैं कि इसमें ये एपिकल पार्ट आएगा, बस ये केवल एपिकल पार्ट आएगा। आप देख सकते हैं ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, ये लेफ्ट साइड। तो इसमें देखेंगे सीटी स्कैन में केवल ये एपिकल पार्ट आएगा। तो apical segment of upper lobe, right में भी और लेफ्ट में भी। अब सेक्शन थोड़ा सा नीचे काटते हैं आओर्टिक आर्च पे, ये अगेन लेटरल एक्सरे हमें देखना पड़ेगा। ये आओर्टिक आर्च है, इसमें आप सीटी स्कैन में देख सकते हैं ये आओर्टिक आर्च है, ये can you see aortic arch, ये आओर्टिक आर्च। अगर यहाँ से हम सेक्शन लेते हैं तो आप देख लीजिए ये जो ब्लू लाइन है यहाँ से ये कटेगा ये, तो आप क्या देख सकते हैं इसमें मेजॉरिटी होगा अपर लोब आएगा, क्योंकि ये पूरा अपर लोब है, ये मेजर फिशर है, ये माइनर फिशर है, तो ये पूरा अपर लोब है। ये इसमें क्या आएगा, एंटीरियर में एंटीरियर सेगमेंट आएगा, एपिकल सेगमेंट आएगा, पोस्टीरियर सेगमेंट आएगा। देख सकते हैं ये सीटी स्कैन कट है, सीटी स्कैन में ये एंटीरियर सेगमेंट हो गया एंटीरियर की तरफ, बीच में एपिकल सेगमेंट हो गया और पीछे पोस्टीरियर सेगमेंट हो गया। तो बेसिकली अगर आप सेक्शन आओर्टिक आर्च से लेते हैं तो पूरा अपर लोब आएगा जिसमें कि तीनों सेगमेंट दिखेंगे, apical segment, anterior segment and posterior segment. अब आप इमेजिन करिए कि ये अगर हम थोड़ा नीचे से काटते हैं, से फॉर एग्जांपल जैसे ये लाइन है, इसको हम थोड़ा सा नीचे कर देते हैं इस तरह से, ये इस तरह से, और लेफ्ट साइड में ये इस तरह से, तो आप देख सकते हैं कि अपर लोब तो आएगा ही, साथ में लोअर लोब भी आएगा, ये लोअर लोब आएगा। तो दूसरे डायग्राम में देखते हैं, जैसे ये है, इसमें आर्च ठीक से नहीं बन रहा था, इसमें आर्च ठीक से नहीं बन रहा है, तो इसमें ऊपर की साइड से लिया है, इसमें आर्च बहुत अच्छे से बन रहा है, मतलब ये थोड़ा सा लोअर सेक्शन है। तो आप देख सकते हैं अगर इसको हम गौर से देखें तो इसमें आप फिशर दिख रहा है आपको, ये कैन यू सी फिशर, ये मेजर फिशर है। तो मेजर फिशर से जो ऊपर का एरिया है वो क्या होगा, अपर लोब, तो ये पूरा अपर लोब है ये।
और नीचे का एरिया क्या होगा? लोअर लोब। लोअर लोब में कौन सा सेगमेंट? सुपीरियर बेसल, जो कि हम आगे देखेंगे। अपर लोब में कौन कौन सा एरिया आएगा? आगे आएगा एंटीरियर, बीच में एपिकल और पीछे आएगा पोस्टीरियर सेगमेंट। तो अगर हम आर्च ऑफ ऑर्टा से नीचे से लेते हैं तो अपर लोब भी आएगा और नीचे लोअर लोब आएगा। इसलिए हमें कोशिश ये करनी है कि हम लोग फिशर आइडेंटिफाई कर सकें। अगर फिशर आइडेंटिफाई करना हो कर सकते होंगे तो हमारे लिए लोअर जो होगा वो इजी हो जाएगा। अब हम तीसरा सेक्शन लेते हैं at the level of carina. Carina क्या होता है? यहाँ पे कि ट्रेकिया लेफ्ट एंड राइट में डिवाइड करती है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये कैरिना है, ये हाइलम है। ओके, तो हम ये यहाँ से ये लाइन खींचें, ये लेटरल एक्सरे है, ये वाला, ये लेटरल एक्सरे है। अगर हम ये लाइन खींचें ये वाली, तो आप देख सकते हैं कि एंटीरियर में अपर लोब का एंटीरियर सेगमेंट आ रहा है। Can you see, this is anterior segment. और पोस्टीरियर में क्या आ रहा है? Superior basal segment of lower lobe, क्योंकि ये ये मेजर फिशर है। तो मेजर फिशर के ऊपर वाला upper lobe and middle lobe है, नीचे वाला लोअर लोब है। तो पीछे की साइड में सुपीरियर बेसल आएगा और आगे की तरफ कौन सा आएगा? Anterior segment of upper lobe. अगर आप इस सीटी स्कैन को गौर से देखें तो इसमें आप ये देख सकते हैं ये कैरिना है, क्योंकि यहाँ पे ये राइट और ये लेफ्ट ब्रोंकस डिवाइड हो रहे हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं इसमें गौर से देखें तो ये फिशर है, कैन यू सी, ये फिशर है लेफ्ट साइड में, ये फिशर है। तो फिशर के जो ऊपर वाला हो गया ये हो गया अपर लोब, कौन सा सेगमेंट हो गया? एंटीरियर सेगमेंट। और पीछे वाला कौन सा हो गया? लोअर लोब, कौन सा segment? Superior basal, superior basal. तो इस तरह से हम लोग अगर फिशर आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो काफ़ी इजी हो जाता है। तो ये हो गया कैरिना लेवल पे। तो कैरिना लेवल पे ऊपर two third anterior segment of upper lobe, नीचे की साइड में लोअर लोब का सुपीरियर बेसल सेगमेंट। अब हम चलते हैं जस्ट बिलो कैरिना। आपने देखा था यहाँ पे हमने कैरिना पे सेक्शन लिया है, यहाँ पे ये अगर थोड़ा सा नीचे ले लें इस तरह से। तो अब क्या देखेंगे कि एंटीरियर साइड में तो ये मिडिल लोब आ जाएगा, मिडिल लोब, और पीछे की साइड में क्या आएगा, superior basal of lower lobe. जैसे ये देखें, ये कैरिना था ये, ओके। अब थोड़ा सा नीचे लें, अब इसमें आप देख सकते हैं इस सीटी स्कैन में कि जो कैरिना था ये अब नीचे से डिवाइड होके ये लेफ्ट ब्रोंकस राइट ब्रोंकस थोड़ा सा नीचे की साइड में लेंगे। तो नीचे की साइड में लेंगे तो क्या होगा, जो एंटीरियर है वो कौन सा लोब हो जाएगा, ये वाला, ये हो जाएगा मिडिल लोब, मिडिल लोब। जैसे आप इसमें देख सकते हैं ये कैरिना है ये वाला, इसके नीचे सेक्शन लिया है हमने इस तरह से ये। तो एंटीरियर में क्या आ जाएगा, ये मिडिल लोब, पोस्टीरियर में क्या आ जाएगा, superior basal segment of lower lobe. तो एंटीरियर में क्या आ गया, ये मिडिल लोब। मिडिल लोब में देख सकते हैं ये मीडियल सेगमेंट है, ये लेटरल सेगमेंट है, और नीचे की साइड मतलब पोस्टीरियर साइड में क्या आ जाएगा, superior basal segment of lower lobe. तो इस तरह से अगर हम कैरिना पे लेंगे तो ऊपर अपर लोब, नीचे लोअर लोब। अगर थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे कैरिना से तो ऊपर की तरफ मिडिल लोब, नीचे की तरफ लोअर लोब। तो ये हमेशा हमें दिमाग में रखना पड़ेगा। अब लेते हैं at the level of heart. आप इस डायग्राम में देख सकते हैं अगर हार्ट कहाँ पे है, यहाँ पे हार्ट है ये। तो अगर हम यहाँ से लाइन खींचें यूँ करके, यूँ करके, तो इसमें क्या आएगा कि आगे तो मिडिल लोब आएगा, ये मिडिल लोब आएगा, और पीछे आएगा लोअर लोब। अब इस वाले डायग्राम में देखें, एक्सरे में देखें हम लोग, तो एक्सरे में आप देख सकते हैं कि ये मिडिल लोब है, can you see this middle lobe, और पीछे क्या है, ये लोअर लोब है, ये लोअर लोब। आगे मिडिल लोब राइट साइड में, पीछे लोअर लोब। लेफ्ट साइड में ये लिंगुला है, पीछे लोअर लोब। अब इसमें लोअर लोब के पांच चार सेगमेंट आते हैं। जैसे मैंने बताया था कि हमको याद रखना है ए एल पी, अल्कलाइन फॉस्फेटेज। तो आप देख सकते हैं कि अगर हार्ट पे हम लोग लाइन खींचें, ये हार्ट है ये, तो ये anterior one third, anterior one third, posterior two third, इस तरह से डिवाइड होता है। पोस्टीरियर टू थर्ड में क्या आएगा आप देख सकते हैं, जैसे मैंने पिछले वाले उसमें बताया था, ये एंटीरियर सेगमेंट होता है ये, ये लेटरल सेगमेंट होता है और ये पोस्टीरियर सेगमेंट होता है। तो इसमें तीनों आएंगे, ये एंटीरियर, लेटरल, पोस्टीरियर। पोस्टीरियर सबके पीछे की तरफ। तो हमें ये ऑर्डर याद रखना है हमें, A L P, anterior, lateral, posterior, इसी ऑर्डर में याद रखना है। मीडियल सेगमेंट एक हाइलम के जस्ट पास होता है, ये मीडियल सेगमेंट है ये। तो इस तरह से हमें ये अपने दिमाग में बिठाना होगा। और अगर हम सीटी स्कैन में देखें तो आप अगर फिशर आइडेंटिफाई कर सकते हो तो ये फिशर है, ये फिशर, ये कौन सा फिशर है? ये हॉरिजॉन्टल फिशर है और माइनर फिशर है। तो फिशर के आगे वाला एरिया मिडिल लोब हो जाएगा, पीछे वाला लोअर लोब। मिडिल लोब में जो आगे की तरफ होगा वो होगा मीडियल बेसल और बीच वाला होगा लेटरल बेसल। और लोअर लोब में तीन में डिवाइड हो जाएगा, A L P, A L P, anterior, lateral, posterior. और थोड़ा सा एरिया यहाँ पे मीडियल बेसल सेगमेंट होगा। सेम इस वाले एक्सरे में होगा, लेफ्ट साइड में होगा। लेफ्ट साइड में superior inferior lobe of lingula, superior inferior lingula, then again A L P, anterior, lateral, posterior. तो I hope कि आपको ये समझ में आ जा आ गया होगा। तो ये डायग्राम आपको अपने मन में बिठाने हैं और जब भी सीटी स्कैन देखेंगे यही रिकॉल करेंगे कि इसमें फिशर कहाँ है और किस लेवल पे ये सेक्शन लिया गया है। चलिए अब हम लोग एक क्वेश्चन ले लेते हैं, आपसे क्वेश्चन पूछते हैं। ये 23 ईयर ओल्ड मेल है, एक्यूट चेस्ट पेन और इसके ये लीजन है। क्या आप बता सकते हैं ये लीजन कहाँ पर है? ये आप इसको पॉज करिए और बताइए क्या आंसर है इसका। अब आप देख सकते हैं ये जस्ट बिलो करीना पे सेक्शन लिया गया है, ये राइट ये लेफ्ट। तो जब जस्ट बिलो करीना पे सेक्शन लिया जाता है तो एंटीरियर पार्ट होता है वो होता है मिडिल लोब, और पीछे वाला पार्ट क्या होता है, superior basal segment of lower lobe. तो ये लीजन कहाँ पर हो गया, ये ये लीजन हो गया superior basal segment of lower lobe, superior basal segment of left lower lobe. दूसरा क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं ये सेगमेंट कहाँ पर है? अब इसमें आप देख सकते हैं कि सेक्शन है वो करीना पे है, this is carina, this is right main bronchus, this is left main bronchus. जब करीना पे सेक्शन लेते हैं तो आगे क्या होता है, anterior segment of upper lobe, और पीछे क्या होता है, superior basal of lower lobe. तो इसका आंसर क्या हो गया, ऊपर की तरफ anterior segment of upper lobe होगा, पीछे क्या होगा, superior basal segment of right lower lobe.
क्या इसको बता सकते हैं? ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है। आप इसमें देख सकते हैं कि ये हार्ट है, तो हार्ट में हम लोग इस तरह सेक्शन लेते हैं कि anterior one third, posterior two third. Anterior में क्या होता है? हार्ट, मिडिल लोब। इधर क्या हो जाएगा? लिंगुला, ये हो जाएगा लिंगुला। तो ये superior lingula, inferior lingula, superior lingula, inferior lingula. और ये क्या हो जाएगा? हार्ट पे नीचे क्या होता है? एएलपी, इस तरह से ये, ये एंटीरियर, लेटरल, पोस्टीरियर। तो ये, ये क्या हो जाएगा? ये posterior basal segment, basal segment of left lower lobe. And ये लास्ट क्वेश्चन है, ये आपको ही बताना है ये। चलिए मैं बता देता हूँ। ये कैरिना है, ये राइट मेन ब्रोंकस है, ये left main, left main bronchus है। ये अगर हम यहाँ पे काट देते हैं, सेक्शन लेते हैं, तो ऊपर वाला क्या होता है? ये anterior segment of left lower lobe. पीछे वाला क्या होगा? Superior basal segment, superior basal segment of left lower lobe. तो आज के लिए इतना ही। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया हो तो प्लीज़ पिछले वाला वीडियो भी देखिए और इस वीडियो को बार-बार देखिए। प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you, thank you very much.